सशिकाल स्काई निउस मंजाब देख रहे हो तुसी ते बैहाद होड़े नाल जननत इस वक्त दी जड़ी खबर या बठिंडा तो समणे आ रही है जितेक करोडा दी ठगी होई है कारोबारियां देनाल जिया तो समणे आ एक बंगाली कारिगर दे वलो लगपाग एक दरजन क जगी होई है तस्वीरा सी थानु इस वले दी दिखा रहे है बठिंडा दिया थानु दास दिन ने आ कि बठिंडा दे करीब एक दरजन जवेलर कारोबारियां नाल एक करोड पे दा सोणा लैके बंगाली कारिगर फरार हो गया ते वड़ी गिंती दे विच जवेलर कारोब काम कीता जाया रहाती है लेकिन होण जडी खबार है बहुत ही वड़ी धी कि ऐकरोड ठागी होई है बहुत वड़ी ठागी जडी अब भीच होई कि कुझ इस मामले ते पुलिसादी कारियां दा केना है ते कि कुझ कारबारियां दे वल्लोग किया गया है आँ ओवित्वान नू सुना निया मैं करतार सिंग जवड़ा स्टेट प्रेइडेंट पंजाब स्वर्नकार सांगा मेरे नाल साड़े जिला परदा अंजी मनमोन कुपू जी सिटी प्रेइडेंट सिटी कैशियर हर्शपोर ला जी अते होर साड़े पंचेती मेंबर भी अथे हाजरा साड़े कोल एस टेम करीब 15 दुकानदार ने जिनना दे नाल ए नुकसान आज़दा होयागा एक बंगाली कारीगर सीगा जो सोने दे समान जेवर बनाओंदा कम करदा सी करीब 12 साल तो हो पुछिंडा दे विचे कम करेहा सी जिसते विश्वास सी साड़े दुकानदार नुके ठीक है क्योंके आज तक दियो दी डीलिंग सही सी फेर सी इस करके उसनों दुकानदार सोना दे सी आज जदो हो सवेरे दुकान नहीं खुल ले इताओदा कार भी देखा गया करते भी ताला लग गया वासी इस तो कलीर हो गया कि उहो चारणदा सोना लेके पाज़ चुक्किया है ताओ ट्रेस करन तो पता लगदा है गया जी के रात याज अर्ली मॉर्निंग को किस वेड़े कदों पच जाए गया है ओधी गहराई दे विच जाँच करूगी पुलिस डिपार्टमेंट करेगा साड़े दुकानदार पर हमाने दस्ञाए गया किसे दा डेड़ सो दो सो गराम किसे दा पंजाब गराम किसे दा काटो इस तरह दे टोटल लगा के करीव डेड़ किलो दे करीव सोना लेके चला गया जिस दी कीमत 90 लग फर पैजां 1 तरोड दे करीब बन दी है असी इस विशे ते जास्टिस लाइन वास ते क्योंकि केस काफी वड़ा है गाई एस करके साड़े सीटी टीम भी आई या उन्हों नाल मैं पंजाब बॉड़ी प्रेज़ेंट हों देना थे मेरी ड्यूटी बंदी सी मैं भी अथे पहुंचा हूं एथे आके असी स्सपी साव उन्हों भी डिरेक्शन्स दिती हैं गियां सानू पूरा प्रोस है के साड़े स्सपी साव, स्पी सीटी, स्चो साव कतवाली पहला भी सानू पौबलिक नो जैस्टिस जिन्दे रहे हैं एस केस दे विच भी असी उमीद रख दे हैं कि बहुत जल्दी सानू जैस्टिस मिले झाला